नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर की तमाम बीमारियों को दूर कर पाएंगे। दोस्तों, वैसे तो पेड़ पौधे सभी को अच्छे लगते हैं, जैसे कि तुलसी, गिलोय, नीम जैसे पौधे ऐसे होते हैं जो आपके शरीर की अनेक बीमारियों को दूर कर देते हैं। ऐसे ही पौधे के बारे में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, जिस पौधे की आज हम बात कर रहे हैं वो है पत्थरचट्टा का पौधा। आप में से तमाम लोगों ने अपने घरों में पत्थरचट्टा का पौधा लगा रखा होगा, जो न सिर्फ दिखने में खूबसूरत होता है बल्कि सेहत के लिए काफी फायदेमंद भी होता है। दोस्तों, ऐसे तमाम पेड़ पौधे हैं जिन्हें हम अपने घर के आसपास जरूर देखते हैं और उन्हें निहारते भी हैं, लेकिन उनकी खूबियों को नहीं जानते। दोस्तों, ऐसे पौधों में पत्थरचट्टा भी एक ऐसा पौधा है जिसके प्रयोग करने से आपके शरीर की अनेक बीमारियां ठीक हो जाती हैं। दोस्तों, पत्थरचट्टा में काफी औषधीय गुण पाए जाते हैं और इसका प्रयोग कई तरह की बीमारियों की दवा बनाने में भी किया जाता है। पत्थरचट्टा के अलावा इसे एयर प्लांट भी कहा जाता है, लाइफ प्लांट भी इसका नाम है और मैजिक लीफ भी इसे कहा जाता है। आयुर्वेद में इस पौधे को भस्म पथरी, पाषाण भेद और पर्णपुट्टी के नाम से भी जाना जाता है और भी इसके बहुत सारे नाम हैं। दोस्तों, इस पौधे की पत्तियां स्वाद में खट्टी और नमकीन होती हैं। बस आपने इस पौधे की एक पत्ती का ही सेवन करना है। यदि आप इस पौधे की एक पत्ती का भी सेवन कर लेते हैं तो दोस्तों आपके शरीर की अनेक बीमारियां सही हो जाती हैं। जैसे कि यदि आपको पथरी बनती है, किडनी में पथरी है आपको, तो वो पथरी इससे ठीक हो जाएगी। किडनी में पथरी होने पर दोस्तों आपने इसके एक पत्ते का सेवन करना है सुबह खाली पेट। इसका एक पत्ता ही आपकी पथरी को तोड़ तोड़ कर बाहर निकाल देगा मूत्र मार्ग के द्वारा। दोस्तों, इसका आपने पंद्रह दिन सेवन करना है तो आपकी जो पथरी है वो निकलकर बाहर आ जाएगी। दोस्तों, जिन लोगों को घाव है या कहीं पर सूजन है तब आप इस पौधे का प्रयोग करें। घाव को भरने के लिए आप इसके पत्ते को पीसकर लेप बनाकर लगा सकते हैं तो आपका घाव बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों, जिन लोगों को बीपी की समस्या है, high blood pressure रहता है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए आप पत्थरचट्टा का एक पत्ता हर रोज खाएं। आपको पंद्रह दिन में असर दिखाई देगा। आप इसका प्रयोग मूत्र विकारों को सही करने के लिए भी कर सकते हैं। दोस्तों, जिन लोगों को फोड़ों का इलाज करना है वो पत्थरचट्टा का प्रयोग कर सकते हैं। ये डायबिटीज को भी कंट्रोल करने का काम करता है।
सिर में दर्द है आपको, सिर दर्द को सही करना है, तब आप इस पत्ते का लेप तैयार कर सकते हैं। एक पत्ते का लेप बहुत है आपके सिर दर्द को सही करने के लिए। बस सिर दर्द में आपने क्या करना है, इस पत्ते का लेप बनाकर सिर पर लगाना है तो आपका जो सिर का दर्द है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आंखों के लिए बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, यदि आप इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करते हैं तो आपकी aankho ki kamjori दूर हो जाएगी। आंखों से कम दिखाई देता है, aankho ki roshni कम है तो आप इसके पत्ते का हर रोज सेवन करें। खूनी दस्त में भी ये आपको राहत दिलाता है। किडनी को भी ये बहुत ही हेल्दी बना देता है। दोस्तों, जिन लोगों को dil ki bimari है, heart attack आने का डर है, वो लोग भी इसका सेवन हर रोज कर सकते हैं। cholesterol जिनका बढ़ा हुआ है, cholesterol को कंट्रोल करने के लिए आप इसके पत्ते का हर रोज सेवन करें। दोस्तों, जिन लोगों का motapa बढ़ गया है, मोटापे को कंट्रोल करने के लिए भी आप इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करें। और दोस्तों, जिन लोगों के पेट में गड़बड़ी है, pachan tantra सही नहीं है, acidity बनती है, गैस बनती है, तब भी इसके एक पत्ते का सेवन हर रोज करें तो आपकी ये तमाम बीमारियां दूर हो जाएंगी। जिन लोगों को जोड़ों का दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है या टांगों में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है, वो लोग भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, कमर में दर्द के लिए आपने क्या करना है, इसका एक पत्ता लेना है, उसे तावे पर गरम कर लें हल्का सा और उस पे सरसों का तेल लगाएं और उस पत्ते को अपनी कमर पर बांध लें तो ये सारा दर्द आपका खींच लेगा। तो इस तरीके से दर्द में आपने इसका प्रयोग करना है। यानी जहां कहीं भी आपको पेन है, घुटनों में दर्द है, टांगों में दर्द है या कमर में दर्द है या हाथ पैर जहां पर भी दर्द है, तो आपने इसके पत्ते को इस तरह से बांधना है और एक पत्ता डेली खाना भी है तो आपको काफी फायदे मिलेंगे। आपके जोड़ों का दर्द सही हो जाएगा, घुटनों में दर्द नहीं होगा, कमर में दर्द नहीं होगा, तो सारे दर्दों से आपको निजात मिल जाएगी। दोस्तों, यदि आप इस पत्ते का सेवन करते हैं तो आप हष्ट पुष्ट जिएंगे। नब्बे साल तक आप हष्ट पुष्ट जिएंगे, आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी। किडनी की बीमारी, किडनी में पथरी, जोड़ों का दर्द, सिर में दर्द कभी नहीं होगा। दोस्तों, आपने इस पत्ते का सेवन करना है चबा चबा कर सुबह खाली पेट, और ऊपर से एक गिलास आपने गुनगुना पानी पी लेना है या फिर इसका काढ़ा बनाकर आप सेवन कर सकते हैं। दोनों तरीकों से आप सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी ये सारी समस्याएं हैं तो आपने एक पत्ता इसका हर रोज खाना है चबा चबा कर सुबह खाली पेट। इसके इस तरह प्रयोग करने से आपकी तमाम बीमारियां दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, यदि आपको भी ये सारी समस्याएं हैं तो अपनी समस्याओं को ठीक करने के लिए आप भी इसके पत्ते का सेवन शुरू करें और अपने लिए फायदा उठाएं। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।